गीता में चोथे अध्याय के एक शलोक में भगवान कृष्ण ने कहा है सज्जनों की रक्षा के लिए आता हूँ दुष्टों के विनाश के लिए आता हूँ मैं आता हूँ धर्म की स्थापना के लिए मैं आता हूँ और युग युग में जन्म लेता हूँ हर युग में लोगों के कश्ट दूर करने के लिए भगवान विश्णू ने अवतार लिये हैं वैसे तो भगवान विश्णू के अनेक अवतार हुए हैं लेकिन उन में दस अवतार ऐसे हैं जो प्रमुक रूप से स्थान पाते हैं पहला है मत्से अवतार मत्से अवतार भगवान विश्णू का पहला अवतार है इस अवतार में विश्णू जी मचली बनकर प्रकट हुए थे मान्यता के अनुसार एक राक्षिस ने जब वेदो को चुरा कर समुद्र की गहराई में चुपा दिया था तब भगवान विश्णू ने मत्से अवतार में आकर वेदो को दुबारा स्थापित किया था दूसरा है वराह अवतार वराह अवतार हिंदू धर्म गंतों के अनुसार भगवान जी के दस अवतारों में माना जाता है इस अवतार में भगवान ने सुवर का रूप धारन करके हिरन्याक्ष नामक राक्षश का वद्ध किया था तीसरा है कच्छप अवतार या कुर्म अवतार इसमें भगवान विश्नु कच्छुआ बनकर प्रकट हुए थे कूर्म अवतार में श्री हरी ने शीर सागर के समुद्र मंधर में मंदार परवत को अपने कवच पर रख कर संभाला था चौथा है नर्सिंग भगवान भगवान विश्णू के दस अवतारों में से चौथा अवतार नर्सिंग का है इस अवतार में वे आधे शेर और आधे मनुश्य बनकर प्रकट हुए थे। इसमें भगवान का चहरा शेर का था और शरीर इनसान का था। नर्सिंग अवतार में उन्होंने अपने भक्त प्रहलाद की रक्षा के लिए उसके पिता राक्षस हिरन्या कश्यप को मारा था। पांचवा है वामन अवतार भगवान विश्नु का पांचवा अवतार है वामन का। इसमें भगवान ब्रामन बालक के रूप में धर्ती पर आये थे और प्रहलाद के पौत्र राजा बली से दान में तीन पत धर्ती मांगी थी। तीन कदम में वामन ने अपने पैर से तीन विश्नु के अवतार परशुराम राजा प्रसेंजीत की बेती रेनुका और भिंगुवंशिय जमदगनी के पुत्र थे भगवान शिव का परशुधारन करने के कारण उन्हें परशुराम कहा जाता था शर्ण के एंकारी विद्वंशि से संकसार को बचाने के लिए ही इनका जन्म हुआ था سात्वा है श्री राम विश्णु के दस अवतारों में से एक है मर्यादा पुरुषत्तम् भगवान श्री राम का महर्शी वालमी की ने राम की कथा संस्कृत महा काव्य रमायन में लिखी थी और तुलसीदास ने भक्ती काव्य श्री राम चरित मानस की रचना की थी श्री राम ने रावन का वद कर संगसार का कल्यान किया था आठवा है श्री कृष्ण ये शोदा नंदन श्री कृष्ण भी विश्णू के अवतार थे श्री कृष्ण की माभारत के युद्ध में बहुत बड़ी भूमिका थी वो इस युद्ध में अर्जुन के सार्थी थे और युद्ध से पहले अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था नौवा अवतार है भगवान बुद्ध का भगवान बुद्ध को भगवान विश्णू का नौवा अवतार माना जाता है उन्होंने विश्व में शांती स्थापना के लिए ये अवतार लिया था दस्वा अवतार है कलकी अवतार कल की अवतार भगवान विश्णू का आखरी अवतार माना जाता है कल की पुडान के अनुसार श्री हरी का कल की अवतार कल्यूग के अंत में होगा उसके बाद धर्ती से सभी पापों और बुरे कर्मों का विनाश होगा और दुबारा सत्यूग के स्थापना होगी तो कैसी लगी ये जानकारी आपको हमें कॉमेंट्स में बताईए और देखते रहे धर्मसमवाद मैं थी तमिश्री धन्यवाद